सब्सक्राइब कीजिए सोनल की रसोई चानल को और बेल आइकन को दुबाईए न्यू रेसिपीज सबसे पहले देखने के लिए बारिश का सीजन है तो आज मैं आपको बताऊंगे फ्रेंच फ्राइस बनाना जो कि बड़ो और बच्चो सबको पसंद है तो दोस्तों चलिए आज हम बनाते हैं मेकडॉनल स्टाइल फ्रेंच फ्राइस दोस्तों मेरा नाम है सोनल आप आए हैं सोनल के सोई में चलिए शुरू करते हैं मिक्डॉनल्स स्टाइल फ्रेंच फ्राइज बनाने की रिटिन वेसिपी आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं तो चलिए इन्हें बनाते हैं इन्हें बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन लंबे वाले आलू लिये हैं क्योंकि फ्रेंच फ्राइज थोड़े लंबे होते हैं तो देखने में जादा अच्छे लगते हैं तो अब मैं इन आलू को छील लेती हूं यह देखिए अब आलू छील चुके हैं तो अब हमें इस काटेंगे ने तो यहाँ पर मैंने ये french fries cutter लिया है जो मेरे पास already है इसमें मैं हमें एक आलूर लंबाई में रखूँँगी और उपर से प्रेस करूँगी तो इस तरीके से जो हमारे french fries है वो एक ही shape के कटते हैं और बहुत ही सुन्दर दिखते हैं ये french fries cutter की amazon link आप नीचे description box में देख सकते हैं और online order करके मगा सकते हैं इन french fries को काटने के तुरंद बाद आप इन्हें एक ice cold water में रख दीजिए जिससे ये काले नहीं पढ़ते क्योंकि इसमें iron होता है और carbohydrate होता है तो ये जल्दी काले पढ़ जाते हैं अगर आपके पास ये french fries cutter नहीं है तो मैं आपको उसका alternative तरीका बता रहे हूँ आप इस तरीके से भी काट सकते हैं पहले उसके चारो तरफ से एक rectangular form बनाएए काट लीजे और फिर उसे छोटे छोटे लंबे पीसिस में काट लीजे ये दिखें मैंने सारे बना लिए हैं काट लिए हैं और इन्हें मैंने ice cold water में रखा हैं ताकि ये काले ना पढ़ें क्योंकि आलू काले जल्दी पढ़ जाते हैं कि आलू को काटने के बाद हम इने p kalo boil करेंगे इसके लिए यहां पर मैंने एक ढगंगम पानी ले लिया है और पानी को मैंने गरम कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे अपने आलू के slices और इन्हें हमें जादा नहीं पकाना है इन्हें हम करीबन तीन से चार मिनिट के लिए धीमियाज में पका लेंगे तो देखिए यह हमारे आलू हो गए है और जिसमें आपके देख रहे हैं जाग आया है यह इसलिए क्योंकि इसमें अपने काबोहाइडिर्ट रिलीस किया है तो यह अभी हमारे आलू बेनके विल्कुल रेडी है मतलब पारबोई हो गए है तो इन्हें मैंने एक छल्ली में छान लिया है और अब इसके उपर हम डालेंगे आईस कोल वाटर क्योंकि अभी आलू गरम है ताकि अभी गर्मावाट के कारण यह और ना पके इसलिए हम इसके उपर गेचेंटाल में निकाल लीजे ताकि जितना भी एक्सिस वाटर इन फ्रेंच फ्राइज में है वह गेचेंटाल अब्सॉप कर लें अब हम इन पटेटो के स्ट्रिप्स को एक प्रे में निकाल लेते हैं और इसके उपर हम डालेंगे दो पड़ी चमच कॉन फ्लार फ्रेंट्स आलू के जो हमने ये लंबे-लंबे स्ट्रिप्स काते हैं इसके उपर जब हम कॉन फ्लार के लेर लगाते हैं इससे जो हमारे फ्रेंच फ्राइस हैं वो काफी क्रिस्पी बनते हैं और क्रंची भी बनते हैं जो कि खाने में काफी जादा अच्छे लगते हैं इसलि तो हमारे वेफर उतने जादा क्रंची और क्रिस्पी नहीं बनते हैं यह देखिए इस तरीके से हमारे फ्रेंच फ्राइज दिख रहे हैं तो यहां मैंने तेल को गरम करने रख दिया था और तेल जो है मीडियम आज पर मैंने गैस रखी हुई है और तेल भी मीडियम होट है तो इसमें मैंने फ्रेंच फ्राइज डाल दिये हैं और इन्हें हम दो से तीन मिनिट के लिए पकाएंगे उससे जादा हमें यह फ्रेंच फ्राइज नहीं पकाने हैं इस तेज पे क्योंकि हम फ्रेंच फ्राइज को डबल फ्राइज करने वाले हैं अब इन फ्राइज को हम खड़ाई से निकाल लेते हैं और जब तक हम बाकी के फ्रेंच फ्राइज तलेंगे, फ्राइज करेंगे, तब तक यह जो हमारे फ्रेंच फ्राइज जिसने हमें अल्रेडी फ्राइज करके रखा है, इन्हें थोड़ा रेस्ट मिल जाएगा, यह देखिए मैंने एक मैंने वापस से इसे तेल में डाल दिया है, आप ध्यान रखें कि जो तेल आप लेंगे वो थोड़ा गंदा हो जाता है कॉन फ्राइर की वजह से, तो आप ज़्यादा तेल नहीं लें, और जब उससे अगर आप कोई रियूस करना है तो आप उसे चान के रियूस करें, विधने अच्छे लगते हैं, उसी तरीके से यह हमने फ्रेंच वाइज अपने सारे तल ले है, यह देखिए, अभी हमारे फ्रेंच वाइज बन के सारे रेडी हैं, तो अब हम इन्ने एक किचिन पेपर टाल में निकाल लिए या फिर आप एक टिशिव में भी निकाल सकते ह ताकि जो excess oil है वो absorb हो जाए अब जब यह गरम ही हो तब आप इसमें उपसे डाल दीजें थोड़ा सा सॉल्ट और यहां में डालूंगी साथ में black pepper powder जिससे आप काली मिच का powder भी बोलते हैं इससे थोड़ा फ्लेवर एंड टेस्ट बढ़ जाता है आप अपने according कोई से भी अच्छी लगी फिंच फ्राइस की मुझे लिख के जरूर पताएं और आप इसे जरूर ट्राइ करें अपने घर पर अगर अच्छी लगी हो मेरी यह रिस्पी तो प्लीज लाइक बटन दबाएं और आप मेरे चानल को तो सब्स्क्राइब करेंगे ना आप मुझे दूसरी सोचल नेटवर्किंग साइट्स पर भी फॉलो कर सकते हैं वहां मुझे लिक्वेस्ट भी भेज सकते हैं थैंक यू